अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे Chicken Noodles. तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम चिकन को फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम, ये है 500 ग्राम बोनलेस चिकन। तो चिकन के पीसेस को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और इसके बाद में नमक ऐड कर लेंगे वन टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर दो टीस्पून, हल्दी पाउडर एक टीस्पून, थोड़ा सा लाल फूड कलर ऐड करेंगे हम, अदरक लहसुन का paste one teaspoon, dark soya sauce दो से तीन ड्रॉप ऐड करेंगे, रेड चिल्ली सॉस दो टीस्पून, वाइट विनेगर ऐड कर लेंगे, दो से तीन ड्रॉप ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे अब। और अब हम चिकन को फ्राई कर लेंगे तो कढ़ाई को गरम कर लेंगे और इसके बाद में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। चार टेबलस्पून कुकिंग ऑयल है ये। अब हम चिकन के पीसेस को रखेंगे कढ़ाई के अंदर और इसके बाद में अब हम इसको फ्राई करेंगे पंद्रह मिनट के लिए मीडियम हीट पे। पंद्रह मिनट हो गए, चिकन अच्छे से फ्राई हो गया तो अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे, चिकन को एक साइड में रख देंगे अब। और इसके बाद में अब हम पानी को उबलने के लिए रख देंगे। ये है आठ से नौ ग्लास पानी और इसके अंदर ऐड करेंगे अब हम एक टेबलस्पून कुकिंग ऑयल, नमक एक टीस्पून। फ्लेम ऑन कर लेंगे और अब हम पानी को उबलने के लिए रख देंगे। तो पानी में जब उबाल आना शुरू हो जाएगा हम इसके अंदर नूडल्स ऐड कर लेंगे। 450 ग्राम नूडल्स है ये। तो नूडल्स ऐड कर लेने के बाद में जब इसमें फिर से उबाल आना शुरू हो जाएगा तो इसके बाद में हम पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे इसको हाई हीट पे। तो पाँच से छः मिनट तक हमने बॉईल होने के लिए रख दिया था। अब ये नूडल्स जो है बिल्कुल रेडी है। तो अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। नूडल्स बॉईल हो जाने के बाद में अब हम इसको छान लेंगे। इस तरह से हमको छान लेना है। नूडल्स को छान लेने के बाद में अब हम इसको खुला खुला कर देंगे इस तरह से। और वेजिटेबल्स में लेंगे हम एक मीडियम साइज़ का गाजर, थोड़ी सी प्याज की पत्ती और एक मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च, थोड़ा सा पत्ता गोभी, ये सब चीज़ों को हम काट के रख लेंगे। और इसके बाद में एक टेबलस्पून लेंगे प्याज की पत्ती की जो प्याज रहती वो, और छः से सात लहसुन के पोतियों को चॉप करके रख लेंगे। और इसके बाद में अब हम नूडल्स बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए अब हम कढ़ाई में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे। चार फेंटे हुए अंडे, एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर। अंडे को तल लेंगे हम।
तो अंडे को हम तलने के दौरान इस तरह से चमचे से अलग अलग टुकड़ों में करते जाएँगे। अंडा तले जाने के बाद में हम कढ़ाई में एक साइड अंडे को कर देंगे और इसी तेल में हम चॉप की हुई गार्लिक ऐड कर लेंगे। चॉप की हुई प्याज ऐड करेंगे। कुछ देर के लिए हम फ्राई कर लेंगे ऐसे ही। कटे हुए वेजिटेबल्स ऐड कर लेंगे अब, यानी कि पत्ता गोभी, गाजर और शिमला मिर्च। एक मिनट के लिए भून लेंगे हम वेजिटेबल्स ऐड कर लेने के बाद में और इसके बाद में ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ चिकन। अच्छे से मिला लेंगे। बॉईल किए हुए नूडल्स ऐड करेंगे अब। अच्छे से मिला लेंगे अब। और ये है नूडल्स मसाला मिक्स। ज़्यादातर ये जो नूडल्स मार्केट में जो नूडल्स बनाते हैं, उन लोग ये बहुत यूज़ करते। तो आप लोग भी अगर यूज़ करना चाह रहे हैं तो कर सकते। मैं इसके अंदर वन सैचेट ऐड कर रही हूँ इसके अंदर, यानी कि लगभग ये है वन टेबल स्पून। अगर आप लोग नहीं ऐड करना चाह रहे हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर एक टेबल स्पून, एक टेबल स्पून नमक ऐड कर लेंगे। टमाटो केचप ऐड करेंगे दो टेबल स्पून। सोया सॉस दो से तीन ड्रॉप्स ऐड करेंगे और इसके बाद में वाइट विनेगर दो से तीन ड्रॉप ऐड करेंगे। स्प्रिंग अनियंस ऐड करेंगे अब। अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में हम इसको लो हीट पे रखकर पकाएंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट तक पका लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। Chicken Noodles जो है बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए।
तो आप लोग भी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।